Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों को स्टॉकएज के ऊपर कैसे मैं पोजिशनल स्टॉक्स फाइंड आउट करता हूं वो बताने वाला हूं। फ्रेंड्स, वीडियो का पर्पस आप लोगों को स्टॉकएज सिखाना है, किसी तरह का बाय और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो I am very sure आपको सारी बातें बहुत क्लियर से समझ में आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग चलते हैं यहाँ पर स्टॉकएज के ऊपर और ये स्टॉकएज का ऐप है। इसके अंदर आपको यहाँ पर आप देखोगे तो web dot Stockedge dot com ये वेबसाइट का नाम है। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज का एक सेक्शन मिलेगा और ये सेक्शन अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए पेड प्लान है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देखोगे तो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज के अंदर आप जाओगे तो यहाँ पर इन्होंने कुछ प्री डिफाइंड टेक्निकल और फंडामेंटल पैरामीटर्स के ऊपर स्क्रीनर्स बनाए हुए हैं और as on ninth of August यहाँ पर आपको टोटल जो है ये सारी स्ट्रैटेजीज दिखाई दे रही है। तो ये स्ट्रैटेजीज को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाले जो स्टॉक्स है one day bullish and one day bearish, ठीक है। और ये जो सेकंड दो कैटेगरीज है इसके अंदर ये मोमेंटम स्टॉक निकाले जाते हैं जो कि बुलिश हो सकते हैं नेक्स्ट फ्यू डेज के लिए। तो ये बुलिश स्ट्रैटेजीज है फॉर नेक्स्ट फ्यू डेज, ये बेरिश स्ट्रैटेजीज है फॉर नेक्स्ट फ्यू डेज और ये वाले जो लास्ट के दो है that is for next few months. So this is positional bullish strategies for next few months and positional bearish strategies for next few months. तो अगर आप swing trading करते हैं या आप पोजिशनल ट्रेडर हैं और तीन चार महीने दो महीने तक स्टॉक को होल्ड करते हैं आराम से, बहुत ही आराम से ट्रेडिंग करते हैं, तो I think आपको ये फीचर बहुत फायदेमंद होगा। आज हम लोग यहाँ पर स्टॉक्स निकालेंगे और मैं उसको कैसे यूज करता हूँ, कैसे उसको एनालाइज करता हूँ वो आपको सिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, अब आप देखो यहाँ पर ये मैं यहाँ से इसके ये छह स्ट्रैटेजीज है आपके सामने, one two three four five six, ठीक है। तो आज हम लोग बात करेंगे positional bullish strategies for next few month. अब इसके अंदर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर तीन और फर्दर डिफाइंड स्ट्रैटेजीज मिलेंगी जिसका नाम है सर्फिंग या मोमेंटम, सेकेंड is rowing या continuation and third is fishing reversal. अब आप देखो यहाँ पर इन्होंने स्टॉक्स फिल्टर करके यहाँ पर निकाले हुए हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से इसको क्लिक करोगे तो आप यहाँ क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ स्टॉक्स मिल जाएंगे और यहाँ पर इसका एक फिल्टर का फीचर है और फिल्टर पे आप क्लिक करोगे तो आप स्टॉक्स को उनके इंपॉर्टेंस से निकाल सकते हो। जैसे आपको एफ एन ओ स्टॉक चाहिए या निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक चाहिए या मान लीजिए आपको निफ्टी फाइव हंड्रेड के अंदर स्टॉक्स देखने हैं तो उसके हिसाब से आप अपने पैरामीटर्स यहाँ पर देख सकते हो। और एक चीज़ और भी है यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग है, कुछ लोग ये चाहते हैं कि प्राइस इस रेंज के बीच में होना चाहिए, तो अगर आप दस से सौ रुपये के बीच में लेना चाहते हैं, सौ से थाउजेंड के बीच में या above thousand, so on the basis of price भी आप इसको फिल्टर कर सकते हैं। उसके बाद में आप इसको कैटेगरी से भी फिल्टर कर सकते हैं, mid cap, large cap, small cap, इस हिसाब से भी फिल्टर कर सकते हैं।
उसके अलावा आप इसको मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से भी फिल्टर कर सकते हैं कि अब मान लीजिए मुझे मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार से दस हज़ार करोड़ के बीच में चाहिए तो वो भी आप लगा सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पर आपको मेजरली यहाँ पर जो फिल्टर लगा हुआ वो मेजर स्टॉक का लगा हुआ है, ठीक है। तो मेजर स्टॉक का फिल्टर अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आपको तीन स्टॉक्स में परफेक्ट मैच मिल जाएगा। अब आप देखो यहाँ पर इन्होंने ये स्टॉक्स कैसे निकाले हैं, तो इन्होंने यहाँ पर कुछ डिफाइंड टेक्निकल और फंडामेंटल पैरामीटर्स यूज करे हैं। तो इसके अंदर जो इन्होंने पैरामीटर्स यूज करे हैं वो है high delivery quantity, high increase in one month, high increase in three month और high increase in one year, closing above the upper band from below and high increase in the quarterly sales. तो ये आपका लास्ट वाला जो है फंडामेंटल फैक्टर है। तो ये वाले स्क्रीन्स इन्होंने स्क्रीनर्स यूज करके यहाँ पर ये स्टॉक निकाल दिए। अब इस स्ट्रैटेजी का बेसिक एक्सप्लेनेशन भी इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है कि द ये जो स्ट्रैटेजी है वो स्टॉक्स को नेक्स्ट वन और थ्री मंथ्स के लिए टेक्निकल पैरामीटर्स के हिसाब से मोमेंटम स्ट्रैटेजी के अंदर सिलेक्ट करती है, right. It can be used for positional trading and one may run the strategy on the major stock category. अब यहाँ पर इन्होंने एक इलस्ट्रेटिव एग्जीक्यूशन स्ट्रैटेजी बताई हुई है कि one can do this process from the reliable charting pattern and next stop loss buy order can be placed. और यहाँ पर इन्होंने बहुत क्लियरली समझाया हुआ है कि कैसे आप इसको एग्जीक्यूट कर सकते हो। फिर इसका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या होना चाहिए, ट्रेड का लेंथ कितना होना चाहिए और साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है। तो यहाँ पर बताया गया है कि आपको जो भी स्टॉक परफेक्ट मैच कैटेगरी में आए हैं वो लेने चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट इसका DISCLAIMER है कि आपको स्टॉप लॉस बहुत स्ट्रिक्टली यूज करना चाहिए और यहाँ पर सारे डिस्क्लेमर्स दिए हुए हैं। तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप इनको पूरा देखें आराम से। और यहाँ पर आज जो स्टॉक आ रहे हैं वो एप्पल इंडिया आ रहा है। अब देखो ये जो नीचे कैटेगरी है यहाँ पर लिखा हुआ है ऑलमोस्ट there, मतलब क्या है, ऑलमोस्ट there के अंदर सारे पैरामीटर फुलफिल नहीं हो रहे। जैसे आप देखोगे तो एज the D M के अंदर ये बोलिंजर बैंड का क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा है। और यहाँ पर आप नीचे चले जाओगे तो आपको ये वाले जो स्टॉक्स हैं ये वाले जो है उसके अंदर सारे पैरामीटर्स नहीं फुलफिल हो रहे हैं। अब सवाल आता है कि सर इन स्टॉक्स को जो कि परफेक्ट मैच वाले हैं वो तो अच्छी बात है क्योंकि उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जो आपके ऑलमोस्ट there वाले स्टॉक्स हैं वो आप अपने वीकेंड पर या जब भी आपको टाइम मिलता है आप उसको एनालाइज करके अपनी वॉच लिस्ट में डाल सकते हैं और वहाँ पे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर अलर्ट लगा सकते हैं ताकि आपको स्टॉक्स जो है अलर्ट ट्रिगर होने के बाद अपने आप अपने आप सामने आ जाए और आप उसको क्विकली जो है एनालाइज कर सके। तो आज हम लोग यहाँ बात करते हैं एप्पल इंडिया की। एप्पल इंडिया का चार्ट आप देखो यहाँ पर, ये मैंने ट्रेडिंग व्यू के अंदर चार्ट यूज किया हुआ है और इसके अंदर मेरे यहाँ पर ये जो लाइंस आप देख रहे हो ये एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो है वो ट्वेंटी, फिफ्टी, हंड्रेड और टू हंड्रेड वाला मैं यूज़ करता हूँ। अब उसके बाद आप देखो तो हम लोग अगर वीकली चार्ट के ऊपर इसको एनालाइज करते हैं right. So weekly chart के ऊपर सबसे पहले इसका हम लोग जो है ऑल टाइम हाई के आसपास, ये ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो प्रीवियस इसका ऑल टाइम हाई के लेवल पर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ कि ये जो लेवल है ये अब एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। ये चीज़ आप समझो ध्यान से, क्योंकि जब भी कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करता है तो वो जो ब्रेकआउट का जो लेवल होता है वो वहाँ पर जो स्टॉक है वो कुछ टाइम तक ट्रेड करता है और वहाँ पर छोटी छोटी कैंडल्स बनती है। तो वो कैंडल्स जो छोटी छोटी बनती है उसका मतलब ये होता है कि वहाँ पर जो लोग स्टॉक्स में प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं वो वहाँ से एग्जिट हो रहे हैं। और अगर वहाँ पर कोई बहुत बड़ा नेगेटिव कैंडल नहीं बनता है, यानी कि कोई बेरिश कैंडल नहीं बनता, उसके अंदर बेरिश मारूबुजू जो अगर बने तो समझ लेना कि वो स्टॉक जो है वो ब्रेकआउट फेल्ड कैटेगरी में आ रहा है। तो बहुत ज़रूरी है कि ऐसे स्टॉक के ऊपर आप अपने स्टॉप लॉस का बहुत स्ट्रिक्टली यूज़ करें, ठीक है। आप देखो तो इसका जो लेवल है ऊपर का वो है पंद्रह सौ पंद्रह का लेवल है। तो मैं यहाँ पर अपने लेवल के ऊपर, अपने चार्ट के ऊपर भी ये इसको मार्क कर दूंगा। अब हमको डेली टाइम फ्रेम पर जाके देखते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ये देखनी है कि स्टॉक के अंदर वॉल्यूम होना चाहिए। देखो जब ब्रेकआउट स्टॉक के ऊपर जब वॉल्यूम अगर ना हो तो समझ लेना कि वो ब्रेकआउट फेल्ड होने वाला है। बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जहां पर वॉल्यूम कम है लेकिन वो ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहे हैं, तो ऐसे स्टॉक्स में बहुत ज़बरदस्त करेक्शन भी आती है और अगर आप स्टॉप लॉस अवॉइड करेंगे तो I am very sure कि उसमें आपको बहुत बड़ा लॉस भी हो सकता है। तो ब्रेकआउट के ऊपर वॉल्यूम देखना बहुत ज़रूरी है। अब उसके बाद आप क्या कर सकते हो कि ये आप जो है फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टीन का ये लेवल आ रहा है, ठीक है, ये डेली चार्ट है। तो आप यहाँ पर मूविंग एवरेज प्लॉट करो, ठीक है, और मूविंग एवरेज को आप जो है वन आवर के टाइम फ्रेम पर चले जाओ। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर कि इसका जो वन आवर का जो ट्वेंटी मूविंग एवरेज है वहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर लूँगा, वो मेरा एक बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। हमें क्या करना चाहिए, ये जो लेवल मैंने ड्रॉ करे हैं फिफ्टीन थर्टी सिक्स और फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टीन, इस लेवल के बीच में आपका अलर्ट होना चाहिए, करेक्ट। और आपको ये कुछ दिनों तक ऑब्जर्व करना चाहिए, ये स्टॉक जो है हो सकता है कुछ दिनों तक यहाँ पर इस तरह से ट्रेड करे। ये जो ऊपर का रेंज है, अगर ऊपर की रेंज पर कोई प्राइस एक्शन पॉजिटिव क्लोजिंग देता है, ऊपर की रेंज पे अगर यहाँ पर कोई ग्रीन कैंडल बन जाती है तो फिर ये जो फिफ्टीन थर्टी सिक्स का लेवल है ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये फिफ्टीन थर्टी सिक्स और फिफ्टीन फिफ्टीन के बीच में आता है, जो कि एक आइडल प्राइस जो है वो यही है, ठीक है। सो इस तरह से आप इसको अपने वॉच लिस्ट में ट्रैक कर सकते हैं। और स्टॉकेज का एप्लीकेशन अगर आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, आप उससे बाय कर सकते हैं। Thank you so much for watching and have a nice day.